Hello guys, welcome to Chemistrycatalyst. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सॉल्यूशन चैप्टर का इंटरेस्ट क्वेश्चन सेवन्थ। ओके, पुराने वाले एनसीईआरटी के अनुसार 2.7 है और नए वाले एनसीईआरटी के अनुसार 1.7। ओके, तो चलिए बात करते हैं। क्वेश्चन है हमारा Henry's law constant for CO2 in water is 1.67 into ten power eight pascal at 298 kelvin. मैं आपको बताता हूँ कि आप पूरे पेशेंस के साथ इस पूरी वीडियो को देखिए, आपका हर एक डाउट 100% क्लियर हो जाएगा। मैंने पूरे डिटेल में इसको डिस्कशन किया है। तो सबसे पहले गिवन क्या क्या है इस बात को हम लोग लिख लेंगे। तो हमारा K H Henry's law constant है जो कि हमारा है टोटल, यहाँ देख सकते हैं हम लोग 1.67 into ten to the power eight pascal. Okay, temperature है 298 केल्विन। अब देखिए टेम्परेचर यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। आप देख रहे हैं जहाँ भी टेम्परेचर 298 केल्विन है तो इससे ज़्यादा हमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। Calculate the quantity of CO2 in 500 ml of soda water when packed under 2.5 atm CO2 pressure at uh, 298 kelvin. तो अब गिवन क्या क्या है, पहला KH दिया हुआ है, दूसरा और आप देखिए तो मैं एक यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ छोटा सा। मान लीजिए कि ये एक बोतल है, मैं ऐसा एज्यूम कर लेता हूँ, जिसमें कि 500 ml ओके क्या है, soda water है। तो soda water किससे मिलकर बनता है, H2O और CO2। Okay, अब इसमें क्या है आपके में इसका जो, जो है P of CO2 यानी कि pressure of CO2 2.5 atm है। ओके, अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, तो एक KH का वैल्यू दिया हुआ है और हमारे पास कुछ भी ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं है। हमें पूछ क्या रहा है कि ये जो सॉल्यूशन है soda water का, इसमें अमाउंट यानी कि मास ऑफ CO2 क्या होगा। ओके, ये क्वेश्चन हमारा आस्क कर रहा है। तो ये गिवन फैक्टर्स को हम लोग देख चुके हैं। अब हर एक छोटी छोटी बातों को देखेंगे। अब मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको एक बात बता दूं कि जब soda water formation हो रहा होगा तो H2O में CO2 मिला दे रहे होंगे। ओके, अब CO2 बहुत कम अमाउंट में मिलाया जाता है और वैसे भी H2O में इंटर पार्टिकल स्पेस होता है, इसलिए जब इसमें CO2 मिलेगा तो इस H2O के अमाउंट में कोई चेंजेस नहीं होगा। इसलिए यहाँ अगर हम वॉल्यूम ऑफ H2O भी कहें ना तो वो भी 500 ml होगा, क्योंकि 500 ml H2O था, उसमें हमने CO2 मिलाया कुछ अमाउंट में, अब 500 ml soda water solution बन चुका है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ये हमारे लिए आगे यूजफुल होगा। तो अब सबसे पहले हम लोग Henry's law का इस्तेमाल करेंगे और हम जानते हैं कि P of solute okay जो हम मिलाते हैं equal to K H और एक्स ऑफ सॉल्यूट होता है। ये है हमारा Henry's law का आपका इक्वेशन। ओके, अगर आप नहीं जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स चेक कीजिए, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा जिसमें Henry's law मैंने डिस्कस किया है। यदि नहीं मिले तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं पक्का लिंक ऐड कर दूंगा। अब इस कंडीशंस में हम जानते हैं के एच का वैल्यू हमारा दिया हुआ था और हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या हमारे पास दिया हुआ है। तो के एच का वैल्यू दिया हुआ है, आप ध्यान दीजिएगा। दूसरा P of C O two available है। अब चलिए दो चीज़ें हैं तो हमें x of C O two मिल जाएगा, यानी कि हम इसे ऐसे लिख सकते हैं P of C O two equal to K H equal to X of C O two. X आप जानते हैं this one is mole fraction, तो इससे हम लोग एक्स ऑफ सी ओ टू निकाल सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए तो X of C O two equal to होगा पी ऑफ सी ओ टू, यानी कि partial pressure of C O two by K H, और partial pressure of C O two जो है हमारा, ठीक, वो कितना था 2.5 atm। अब देखिए 2.5 atm हमारे पास है। अब देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि के एच, के एच जो कि आप देखिएगा, ठीक, वो हमारा कितना था, तो के एच का वैल्यू है 1.67 into ten to the power eight pascal. ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा है ऑलरेडी, क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है। अब यहाँ पे क्या है, ये atm में है और ये पास्कल में है, तो यहाँ तो डिस्क्रिमिनेशन हो गया। तो हमें क्या करना होगा, इस atm वाले को पास्कल में बदलना होगा। अब हम जानते हैं कि वन atm equal to होता है one point zero one three into ten to the power five pascal. Okay, अब ये देखिए वन पॉइंट जीरो वन थ्री है, मल्टीप्लिकेशन में ये अप्रॉक्स वन है। ओके, तो इसका कोई मतलब नहीं है, तो ten to the power five से हम क्या करेंगे, इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब ये क्या हो जाएगा, ये atm किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये पूरा का पूरा वैल्यू क्या हो गया 2.5 point five into ten to the power five pascal. Okay, अब यहाँ क्या करेंगे 1.67 और 2.5, इसे अगर हम लोग करने जाते हैं, डिवाइड करते हैं, तो ये होगा लगभग 1.5। तो हमारा क्या होगा, वैल्यू निकलेगा 1.5 into ten to the power five. अब देखिए ये टेन टू दी पावर एट जब ऊपर जाएगा तो क्या होगा, into ten to the power minus eight. चलिए अब इसे हम लोग सॉल्व करते हैं, तो one point five, one point five into ten to the power five into ten to the power minus eight ये आया था। अब देखिए यहाँ बेस सेम है तो हम इसे लिख सकते हैं one point five into ten to the power five minus eight, तो हमारा निकलेगा one point five into ten to the power minus three. और ये क्या है, ये है हमारा x यानी कि mole fraction of C O two.
अब जैसा कि मोल फ्रैक्शन से हम लोग जानते हैं, ओके, अगर मोल फ्रैक्शन के बारे में नहीं पता है तो फिर बोलो कमेंट कीजिए आप, आपको लिंक मिल जाएगा। ओके, तो हम जानते हैं कि अगर कोई एक सॉल्यूशन है, इसमें आप देख जानते हैं क्या क्या है, CO2 है और H2O है। इसमें अगर हम मोल फ्रैक्शन ऑफ CO2 निकालने जाएं तो इसमें क्या करना होता है, हमें एन ऑफ यानी mole of CO2 by mole of CO2 plus mole of H2O, इस तरह से हम लोग निकालते हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ CO2। तो इस कंडीशन में अगर आप इसे ध्यान से देखिएगा तो आपको एक बात ये पता चलता है कि CO2 का अमाउंट जो है H2O में, जब soda water हम लोग बना रहे होंगे तो H2O आपको 500 ml था, इसमें जब हमने CO2 मिलाया तो CO2 का अमाउंट बहुत कम है। और ऐसा हम लोग बहुत समय करते हैं कि इस तरह कंडीशंस में इसे हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो हमारा क्या होगा, X of CO2 equal to N of CO2 by N of H2O। Okay, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और हमारे मन में आता है कि हमारे पास यहाँ पे देखिए X of CO2 तो हमें पता है, ओके, लेकिन N of H2O पता नहीं है, क्योंकि हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है N of CO2 यानी कि मोल्स ऑफ CO2, क्योंकि अगर मोल निकलेगा तो हम अल्टीमेटली जो है मोल को फिर मास में कन्वर्ट कर पाएंगे। ओके, तो हमें मोल्स ऑफ CO2 निकालना है, लेकिन हमारे पास समस्या क्या है, X of CO2 है, वो हमने अभी जस्ट निकाला है ये वाला वैल्यू, ओके, लेकिन हमारे पास moles of C O, H two O present नहीं है। ओके, तो मोल्स ऑफ H2O यानी कि N of H2O निकालना है। ओके, तो अब देखिए जरा, हम लोग जानते हैं कि डेंसिटी इक्वल टू होता है mass by volume. Okay, mass by volume, ये हम लोग फॉर्मूला बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, density equal to mass by volume. तो डेंसिटी ऑफ H2O अगर हमें निकालना हो तो हम क्या करेंगे, mass of H2O by volume of H2O। अब हमें निकालना क्या है, आप ध्यान दीजिएगा जरा, तो हमें निकालना क्या है, हमें चाहिए पहले मोल, मोल ऑफ H2O निकालना है, मेनली हमें निकालना है मोल्स ऑफ H2O। तो पहले तो मास तो पता कर लें। हम जानते हैं कि अगर हमें मास ऑफ H2O निकालना हो तो हम just like density of H2O into volume of H2O कर देंगे। और हम जानते हैं कि डेंसिटी ऑफ वाटर होता है 1 ग्राम पर एम एल, और वॉल्यूम याद कीजिए वॉल्यूम ऑफ H2O, ये वाला टर्म्स हम लोग पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं, मैं समझा चुका हूँ क्वेश्चन के स्टार्टिंग में, आप ध्यान दीजिएगा। ये रहा वॉल्यूम ऑफ H2O क्या है, 500 ml है। तो आप वॉल्यूम ऑफ H2O 500 ml, ये लीजिए मैंने 500 ml पुट कर दिया, तो हमारा मास ऑफ H2O निकल गया 500 ग्राम। ओके, चलिए ये M L M L cancel हो गया और ये ग्राम बच गया। क्लियर? तो मास ऑफ तो निकल गया, लेकिन हमें चाहिए क्या था, हमें चाहिए था मोल्स। कोई दिक्कत नहीं है, हम जानते हैं कि मोल्स इक्वल टू होता है क्या, Mass by given mass by molar mass, okay, molar mass. तो अब हमें मोल्स ऑफ एच टू निकालना है। मास ऑफ एच टू पता है 500 ग्राम, और मोलर मास हम जानते हैं कि एच टू ओ है, एच टू ओ एक हाइड्रोजन का 1 ग्राम, तो दो हाइड्रोजन का 2 ग्राम और ऑक्सीजन का 16 ग्राम, टोटल 18 ग्राम पर मोल होता है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ 18 ग्राम पर मोल पुट कर देंगे, और जब हम 18 ग्राम पर मोल पुट कर देंगे तो हम लोग यहाँ कैलकुलेट ये करते हैं कि हमारा मोल्स ऑफ ये, अ, एच टू ओ निकल गया 27.78 मोल। क्लियर। अब इस वैल्यू को हमें कहाँ पुट करना है, हमें पुट करना है इस फॉर्मूला में, इस फॉर्मूला में, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हमारा फॉर्मूला क्या था देखते हैं। तो moles, mole fraction of C O two equal to mole of C O two by moles of H two O, okay. तो mole fraction of C O two equal to moles of C O two by moles of H two O, okay. अब यहाँ से हमें मोल्स ऑफ सी ओ टू निकालना है, तो हम क्या करेंगे, mole fraction of C O two into moles of, moles of H two O कर देंगे। आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट मल्टीप्लाई कर जाएगा। अब हम लोग ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं कि मोल फ्रैक्शन ऑफ, अ, सी ओ टू हो था हमारा 1.5 into ten to the power minus three, और हम मोल्स ऑफ और एच टू ओ की बात करने के लिए जाते हैं तो ये था हमारा 27.78, ओके। अब इसे हम क्या कर देंगे, आप पीछे से देख सकते हैं ये हम लोग ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। अब जब ये हम लोग करने जाते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये हमारा मोल्स ऑफ, अ, कहते हैं एच टू ओ था, और यहाँ पे हम लोग निकाल, निकाल चुके हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ सी ओ टू। चलिए, तो इस दोनों को हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, और जब इसे मल्टीप्लाई करने के लिए जाते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, पहले 1.5 point five into twenty seven point seven eight करेंगे तो यह आएगा 41.67 into ten to the power minus three, okay. अब यहाँ देखते हैं ज़रा, ये forty, one point six seven है। अब देखिए 6 ये ग्रेटर देन क्या है, 5 है, तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, 42 लिख सकते हैं into ten to power minus three. अब देखिए 42 मैं थोड़ा डिटेल में बताता हूँ, ten to the power minus three है, ten to power minus three मतलब क्या, इसे हम लिख सकते हैं 40 बाय, ठीक, टेन टू द पावर थ्री, यानी कि forty two by, sorry, forty two by twenty power three and ten power three यानी कि 1000, तो इसे हम लिख सकते हैं zero point zero four two, okay. ये क्या हो गया हमारा मोल्स हो गया सी ओ टू का, तो मोल्स ऑफ सी ओ टू हो गया हमारा zero point zero four two mole. हमें निकालना क्या था, मास निकालना था, तो हम जानते हैं मोल्स इक्वल टू होता है mass by molar mass, okay.
अब यहाँ से हमें निकालना क्या है, ध्यान दीजिएगा बारे बार, मास। तो हम इसे लिख सकते हैं moles of CO2 equal to mass of CO2 by molar mass of CO2। अब मास ऑफ CO2 निकालना है तो हम क्या करेंगे, moles of CO2 into molar mass of CO2। अब देखिए मोल्स ऑफ CO2 हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, आप जरा इसे ध्यान से देखिएगा। तो मोल्स ऑफ CO2 है 0.042 मोल, ओके, तो 0.042 मोल्स। अब मोलर मास, तो CO2 में हम जानते हैं कार्बन का 12 ग्राम और ऑक्सीजन का 16 ग्राम इंटू 2, तो क्या हो गया टोटल 44 ग्राम इंटू 44 ग्राम। और जब इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1.848 ग्राम। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पर आप देख ही लीजिएगा, हमारा जो ये हमने स्टार्टिंग में ये लिया था, सॉल्यूशन लिया था, इसमें जो ये 2.5 atm पर जो CO2 गिराया, मिलाया गया है उसका मास कितना है, 1.848 ग्राम है। यानी 1.848 ग्राम जो है 500 ml ऑफ वाटर में CO2 मिक्स किया गया है, तब जाके ये सॉल्यूशन बना है। आई होप आपका कॉन्सेप्ट 100% क्लियर हो गया होगा। Thank you so much. और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें।